नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
श्री राम भूमि पूजन पर आतंकी हमला का खतरा। अयोध्या में 5 अगस्त को श्री राम मंदिर भूमि पूजन की तैयारियां जोरों शोर पर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस कार्यक्रम में सम्मिलित होंगे। आपको बता दें कि इस भव्य समारोह पर आतंकवादी हमले का खतरा मंडरा रहा है। सूत्रों के अनुसार पाकिस्तान समर्थित आतंकवादी गुटों ने अयोध्या राम मंदिर भूमि पूजन कार्यक्रम के दौरान आतंकी हमले की योजना बनाई है। समाचार एजेंसी के मुताबिक पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई ने आतंकियों को अफगानिस्तान से ट्रेड किया है। एसबीआई में अड़तीस सौ पचास और बिहार फॉरेस्ट के 236 पदों पर भर्ती। एसबीआई ने सर्किल बेस्ड ऑफिसर के अड़तीस सौ पचास पदों पर आवेदन आमंत्रित किए हैं। इसके लिए किसी भी विषय में स्नातक युवा आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा की बात करें तो अधिकतम आयु 30 वर्ष तक होनी चाहिए। इच्छुक उम्मीदवार 16 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन www.sbi.co.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बिहार केंद्रीय चयन परिषद ने फॉरेस्टर के 236 पदों पर आवेदन आमंत्रित किए हैं, जिसके लिए शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास होनी चाहिए, जबकि आयु सीमा की बात करें तो 18 से 25 वर्ष अनिवार्य होगा। इच्छुक उम्मीदवार 27 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन बिहार केंद्रीय चयन परिषद की साइट पर जाकर दे सकते हैं। मार्च 2022 तक पारा शिक्षक अस्थायी नहीं हुए तो सेवा मुक्त होना पड़ेगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति केंद्र सरकार ने जारी कर दी है। प्री प्राइमरी से लेकर उच्च शिक्षा के लिए अलग अलग प्रावधान किए गए हैं। आपको बता दें कि चौंतीस साल के बाद आई नई शिक्षा नीति में मार्च 2022 तक के बाद कोई भी पारा नियोजित या अनुबंध पर शिक्षक स्कूल में नहीं रहेंगे। स्कूलों में जो भी शिक्षक होंगे वह अस्थायी होंगे। आपको बता दें कि झारखंड के पैंसठ हजार पारा शिक्षक भी प्रभावित होंगे। राज्य सरकार मार्च 2022 तक इन पारा शिक्षकों को अस्थायी कर लेती है तो इनकी सेवा बरकरार रहेगी, नहीं तो इन्हें सेवा मुक्त होना पड़ेगा।
झारखंड में चार सौ अड़सठ नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो पूर्वी सिंहभूम से 103, बोकारो से इक्यासी, Ranchi इकहत्तर, पश्चिमी सिंहभूम पचास, गिरिडीह बयालीस, सिमडेगा छब्बीस, सरायकेला उन्नीस, palamu दस, रामगढ़ नौ, साहिबगंज सात, देवघर, कोडरमा व हजारीबाग छः, दुमका से पाँच, धनबाद, गढ़वा, गुमला से चार चार, गोड्डा, खूंटी, लातेहार व लोहरदगा से तीन तीन, जामताड़ा से दो, पाकुड़ से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या दस हज़ार चार सौ छियानवे है, जबकि इकतालीस सौ छिहत्तर लोग स्वस्थ हुए और एक सौ तीन की मृत्यु हो गई। एक्टिव केस Ranchi पंद्रह सौ नौ, पूर्वी सिंहभूम बारह सौ चौवन, धनबाद दो सौ निन्यानवे, हजारीबाग दो सौ नवासी, गढ़वा दो सौ तैंतालीस, कोडरमा दो सौ उनचालीस, गिरिडीह दो सौ उनतीस, palamu दो सौ सोलह, रामगढ़ दो सौ ग्यारह, गुमला दो सौ एक, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ साठ, चतरा एक सौ पचपन, पाकुड़ एक सौ बावन, सरायकेला एक सौ बयालीस, बोकारो एक सौ अड़तीस, लातेहार एक सौ इकतीस, लोहरदगा एक सौ बाईस, सिमडेगा एक सौ इक्कीस, साहिबगंज एक सौ बारह, देवघर एक सौ सात, गोड्डा तिरानवे, खूंटी अड़तीस, जामताड़ा तैंतीस, दुमका से उनतीस मरीज एक्टिव है। कल तीन की मृत्यु भी हुई है।
हॉस्पिटल में संक्रमितों का इलाज नहीं करने पर रद्द होगा उनका लाइसेंस। मंत्री संक्रमित मरीजों का इलाज करने से जो अस्पताल इनकार करेगा उनका निबंधन रद्द कर दिया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने यह बात कही है। गुरुवार को जमशेदपुर के सर्किट हाउस में कोल्हान प्रमंडल में बढ़ते संक्रमण के मामले की समीक्षा करते हुए श्री गुप्ता ने यह बात कही है। बिजली बिल में एक रुपया पच्चीस पैसा प्रति यूनिट तक इजाफा। जेबीवीएनएल की टैरिफ में जहां घरेलू उपभोक्ताओं की दरों में एक रुपया पच्चीस पैसा प्रति यूनिट तक बढ़ोतरी करने का प्रावधान है, वहीं औद्योगिक उपभोक्ताओं के लिए बिजली दर में एक रुपया पच्चीस पैसा प्रति यूनिट कमी का भी प्रस्ताव है। सरजू राय बनाएंगे नई पार्टी। पिछले विधानसभा चुनाव में तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास को जमशेदपुर पूर्वी सीट से हराकर विधायक बने सरजू राय ने राज्य स्तरीय नई पार्टी बनाने का फैसला किया है। निर्दलीय चुनाव जीतने के बाद श्री राय ने जमशेदपुर पूर्वी व पश्चिमी विधानसभा क्षेत्रों की समस्या को लेकर भारतीय जन मोर्चा बनाया था। आपको बता दें कि वह अब इस संगठन का बतौर पार्टी पूरे राज्य में विस्तार करेंगे। हालांकि श्री राय निर्दलीय विधायक हैं। देवघर श्रावणी मेला मामले में सुप्रीम कोर्ट ने झारखंड सरकार से मांगा जवाब। देवघर के श्रावणी मेला को लेकर दाखिल याचिका पर गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। अदालत ने इस मामले में राज्य सरकार को अपनी स्थिति स्पष्ट करने का निर्देश दिया है। शुक्रवार को इस मामले में फिर सुनवाई होगी। आपको बता दें कि सांसद निशिकांत दुबे ने बासुकीनाथ और बाबा बैद्यनाथ धाम को आम जनता की पूजा के लिए खोलने की मांग को लेकर याचिका दाखिल की है। मुख्यमंत्री के लिए ली जाएगी 60 लाख की बीएमडब्ल्यू कार। मुख्यमंत्री hemant Soren अब ज़्यादा दिनों तक पुरानी कार पर नहीं चलेंगे। उनके लिए बीएमडब्ल्यू कार खरीदने की पूरी तैयारी कर ली गई है। विश्व प्रसिद्ध बीएमडब्ल्यू कार के मॉडल 520डी को मुख्यमंत्री की अधिकृत सवारी के तौर पर पसंद किया गया है। इस कार की कीमत लगभग 60 लाख रुपए है। आपको बता दें कि यह कार पूर्ववर्ती झारखंड सरकार के कार्यकाल में खरीदी गई थी। palamu मेडिकल कॉलेज में प्रतिदिन 1500 सैंपल की होगी जांच। मुख्यमंत्री hemant Soren ने बुधवार को palamu मेडिकल कॉलेज में नवनिर्मित वायरोलॉजी प्रयोगशाला का ऑनलाइन उद्घाटन किया है। इस प्रयोगशाला की क्षमता डेढ़ हजार सैंपल प्रतिदिन जांचने की है। इस लैब को छह सप्ताह के सीमित समय के लिए तैयार किया गया है। झारखंड में 31 अगस्त तक बढ़ा लॉकडाउन, पहले की तरह मिलेगी छूट। केंद्र की ओर से अनलॉक थ्री की गाइडलाइन जारी होने के बाद झारखंड की hemant Soren सरकार ने प्रदेश में लॉकडाउन को 1 अगस्त से 31 अगस्त 2020 तक बढ़ा दी है। इस दौरान अनलॉक थ्री में कोई बदलाव नहीं किया गया है। कंटेनमेंट जोन को छोड़ अन्य क्षेत्रों में पहले की तरह छूट रहेगी, लेकिन मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग को जरूरी कर दिया गया है। मास्क नहीं लगाने पर सख्ती बरती गई है। वहीं अनलॉक थ्री में भी शैक्षणिक संस्थान, मॉल, हॉल आदि झारखंड में बंद रहेंगे।
केंद्रीय कोयला मंत्री का ऐलान, संक्रमण से कोयला कर्मियों की मौत पर मिलेगा मुआवजा। केंद्रीय कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी झारखंड के दौरा पर हैं। इस दौरान कमर्शियल माइनिंग को लेकर जहां मुख्यमंत्री hemant Soren से मुलाकात की, वहीं कोल अधिकारियों के साथ केंद्रीय मंत्री ने बैठक भी की। इस दौरान केंद्रीय कोयला मंत्री ने संक्रमण के दौरान कोयला कर्मियों की मौत पर 15 लाख की मुआवजा की घोषणा की है। स्वास्थ्य मंत्री ने कोल्हान जिला प्रशासन को दिए दिशा निर्देश। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के नेतृत्व में जमशेदपुर परिसदन में गुरुवार को कोल्हान के डीसी सीएस के साथ संक्रमण को लेकर समीक्षा बैठक हुई। स्वास्थ्य मंत्री ने संक्रमण से निपटने के लिए जिला प्रशासन को दिशा निर्देश दिया कि आपस में तीनों उपायुक्त और सभी सिविल सर्जन आपसी तालमेल के साथ महामारी से निपटने के टीम भावना से काम करेंगे। केंद्र की मजदूर और किसान विरोधी नीति के खिलाफ 9 अगस्त को हल्ला बोल कार्यक्रम। भारत सरकार को मजदूर और किसान विरोधी नीति के खिलाफ 9 अगस्त को भाजपा माले हल्ला बोल कार्यक्रम आयोजित करेगी। इस कार्यक्रम की सफलता को लेकर पार्टी नेताओं की बैठक गुरुवार को आयोजित हुई। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी कार्यालय मंजूर भवन में किसान समन्वय संघर्ष समिति की बैठक अखिल भारतीय किसान महासभा के सचिव पूरन महतो की अध्यक्षता में हुई। Ranchi उपायुक्त ने हरी झंडी दिखाकर जागरूकता रथ किया रवाना। बढ़ते संक्रमण को देखते हुए Ranchi जिला प्रशासन की ओर से अब सघन जागरूकता अभियान की शुरुआत कर दी गई है। जागरूकता रथ के माध्यम से लोगों को संक्रमण से बचाव की जानकारी दी जाएगी। उपायुक्त छवि रंजन ने गुरुवार को समाहरणालय से संक्रमण जागरूकता रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। धनबाद उपायुक्त का आदेश, होम क्वारंटीन का पालन नहीं करने वालों के विरुद्ध कार्रवाई। धनबाद डीसी सह अध्यक्ष जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकार उमा शंकर सिंह ने गोविंदपुर, निरसा झरिया तथा केलियासोल के इंसिडेंट कमांडर सह प्रखंड विकास पदाधिकारियों को उनको क्षेत्र में राज्य के बाहर से आने वाले व्यक्तियों के विरुद्ध होम क्वारंटीन का पालन नहीं करने के कारण कार्रवाई करने का आदेश दिया है। जामताड़ा उपायुक्त ने योजनाओं का निरीक्षण किया। जामताड़ा उपायुक्त फैज अक अहमद मुमताज ने गुरुवार को करमाटांड़ प्रखंड में चल रही योजनाओं का औचक निरीक्षण किया। इसके अलावा उन्होंने फोफनाद पत्थर खदान का भी निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान मौके पर उपस्थित डीएमओ राजा राम प्रसाद को निर्देश दिया कि बिना चालान का एक भी गाड़ी न चलाएँ। सियाटांड़ योजना निरीक्षण के दौरान रोड से ले जा रहे अवैध तरीके से गिट्टी ओवरलोड हाईवा को उपायुक्त ने पकड़ा। मौके पर उपस्थित जिला खनन पदाधिकारी को कार्रवाई करने का निर्देश भी दिया।
palamu में मानसून ज़्यादा मेहरबान, चार वर्ष की तुलना अच्छी बारिश। इस बार palamu प्रमंडल में मानसून पिछले चार साल की तुलना में ज़्यादा मेहरबान है। कम वर्षा वाले इसके तीनों जिलों में इस बार भरपूर बारिश हुई है। इससे यहाँ खरीफ फसलों की अच्छी बेहतरीन खेती की उम्मीद बढ़ गई है। इसके तीनों जिले गढ़वा, लातेहार और palamu में औसत से अधिक बारिश हुई है। आपको बता दें कि इसके पहले वर्ष 2017 में palamu में अच्छी बारिश हुई थी, लेकिन इस वर्ष केवल palamu और लातेहार में औसत से अधिक बारिश हुई थी। सुबह में बच्चों को नहीं मिल पा रहा डिजिटल कंटेंट का लाभ। राज्य के स्कूली छात्र छात्राओं को सुबह में डिजिटल कंटेंट का लाभ नहीं मिल पा रहा है। बच्चों को व्हाट्सएप के जरिए कंटेंट देने का समय 10 बजे से कम कर सुबह 9 बजे तो कर दिया गया। इसके बावजूद छात्र छात्रा अभी भी शाम को ही कंटेंट देख पा रहे हैं। आपको बता दें कि इसका मुख्य कारण अभिभावकों की काम या रोजगार पर जाने की वजह से ये समस्या आ रही है। ऐसी समस्या कंटेंट उपलब्ध हो रहे आधे बच्चों के साथ निकल कर सामने आ रही है। वहीं अब मिल रहे कंटेंट का फीडबैक देने से कतरा रहे हैं। या तो फ़ोन रिसीव नहीं किया जा रहा है या फिर यह कर दिया जा रहा है कि कंटेंट अभी देखा नहीं है। Ranchi में संक्रमण रोकने के लिए थानावार चार टीमों का किया गया गठन। संक्रमण से रोकथाम और सुरक्षा व्यवस्था को लेकर उपायुक्त के निर्देश पर गुरुवार को जिला प्रशासन द्वारा टीम का गठन किया गया। थानावार चार टीमों का गठन किया गया है, जो संक्रमण से रोकथाम के लिए जारी दिशा निर्देश का अनुपालन हो रहा है या नहीं, इसका सर्वेक्षण करेगी। यह टीम बाजार, दुकानों, चौक चौराहों, भीड़ भाड़ वाले इलाकों में संक्रमण से रोकथाम के लिए जारी दिशा निर्देश का अनुपालन सुनिश्चित करेगी। खूंटी उपायुक्त ने स्वतंत्रता दिवस समारोह को लेकर जारी किए दिशा निर्देश। संक्रमण के दौर में 15 अगस्त को आयोजित होने वाली स्वतंत्रता दिवस समारोह को लेकर उपायुक्त शशि रंजन ने कई दिशा निर्देश जारी किए हैं। उन्होंने कहा कि मुख्य समारोह सहित अन्य समारोह में भाग लेने के लिए सभी लोगों को मास्क लगाना और शारीरिक दूरी का पालन करना अनिवार्य होगा। उन्होंने बताया कि शहरी क्षेत्रों में उस दिन सुबह छह बजे से अपराह्न बारह बजे तक सभी तरह के भारी वाहनों का आवागमन बंद रहेगा। झारखंड के दो सौ छियासठ शिक्षकों का वेतन रोका गया, सभी से मांगा गया प्रमाण पत्र। राज्य के विभिन्न विद्यालयों में पदस्थापित नवनियुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों का वेतन भुगतान जुलाई माह से स्थगित रहेगा। जिला शिक्षा पदाधिकारी मिथिलेश कुमार सिन्हा ने जिला के सभी प्रधानाध्यापक प्रभारी, प्रधानाध्यापक राजकीयकृत प्रोजेक्ट उत्क्रमित उच्च विद्यालय को इससे अवगत कराया है। आपको बता दें कि दो सौ छियासठ नवनियुक्त शिक्षक ऐसे हैं जिन्होंने अपना जाति प्रमाण पत्र और आवासीय प्रमाण पत्र उपलब्ध नहीं कराया है, जबकि इनकी जांच होनी अभी बाकी है।
नई शिक्षा नीति में झारखंड कैडर के आईएएस की बड़ी भूमिका। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 पर बुधवार को केंद्रीय कैबिनेट ने अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी है। इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू कराने में झारखंड कैडर के आईएएस पदाधिकारी अमित खरे की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। उन्होंने ही केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय के तहत स्कूली शिक्षा एवं उच्च शिक्षा विभाग के सचिव रहते इस नीति का ड्राफ्ट तैयार कराया। अमित खरे झारखंड कैडर के मुख्य सचिव स्तर के पदाधिकारी हैं। सहकारिता बैंक Ranchi मुख्यालय के वरिष्ठ प्रबंधक की मौत पर अस्पताल पर लापरवाही का आरोप लगाया गया है। राज्य के अवर शिक्षा सेवा वर्ग के छियासी अधिकारियों का तबादला को स्थगित कर दिया गया है। इसका मुख्य कारण शिक्षा मंत्री ने तबादले में त्रुटि की शिकायत मिलने को बताया है। राज्य में अगले सप्ताह से संक्रमण जांच को बढ़ाकर डेढ़ गुना करने का लक्ष्य रखा गया है। बता दें कि इस लक्ष्य को प्रतिदिन पचासी सौ तक किए जाने हैं। श्याम प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय के 6 अगस्त से होने वाली स्नातक और स्नातकोत्तर की परीक्षाएं स्थगित कर दी गई है। धनबाद के टूडी भाकपा माओवादी ने शहीद सप्ताह दिवस मनाने को लेकर पोस्टरबाजी की है। वहीं धनबाद में एसडीओ ने सात दुकानों को सील भी किया है। दुमका सेंट्रल जेल के कैदी की मेडिकल कॉलेज में इलाज के दौरान मौत हो गई है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं।